नमस्ते जी, देश में चल रहा स्ट्रॉक्टरल रिफॉर्म्स का सिलसिला आज एक नए पड़ाव पर पहुंचा है Transparent Taxation, Honoring the Honest, 21 सदी के Tax System की इस नई व्यवस्था का आज लोकारपन किया गया है इस प्लेटफॉर्म में, Faceless Assessment, Faceless Appeal और Tax Pairs Charter जैसे बड़े रिफॉर्म्स है Faceless Assessment और Tax Pairs Charter आज से ही लागु हो गए जबकि Faceless Appeal की सुविधा 25 सितंबर यानि दिंद्याल उपाध्याईजी के जन्ब दिन से पूरे देश भर में नागरीकों के लिए उपलब्द हो जाएगी अब Tax System भले ही Faceless हो रहा है लेकिन Tax Pairs को ये Fairness और Fearlessness का विश्वाज देने वाला है ये सभी Tax Pairs को इस महत्वपूर्ण तोफे के लिए मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ और Income Tax विभाग के सभी अधिकारियों को हर छोटे-मोटे कर्मचारी को भी बहुत बहुत शुपकामनाई देता साथियों, बीते छे वर्ष में हमारा फोकस रहा है Banking the Unbanked Securing the Unsecured और Funding the Unfunded आज एक तरह से एक नई यात्रा शुरू हो रही है Honoring the Honest इमांदार का सम्मान देश का इमांदार Tax Pairs राष्ट निर्माण में बहुत बड़ी भूमी का निभाता है जब देश के इमांदार Tax Pairs का जीवन आसान बनता है वो आगे बढ़ता है तो देश का भी विकास होता है देश भी आगे बढ़ता है साथियों आज से शुरू हो रही नई व्यवस्ताएं नई सुविधाएं Minimum Government Maximum Governance इसके प्रती हमारी प्रतिवधता को और मजबूत करती है ये देश स्मास्यों के जीवन से सरकार को सरकार के दखल को कम करने की दिशा में भी एक बड़ा कदब है साथियों आज हर नियम कानून को हर पॉलिसी को प्रोसेस और पावर सेंट्रिक एप्रोच से बहार निकाल कर उसको पीपल सेंट्रिक और पब्लिक फ्रेंडली बनाने पर बल दिया जा रहा है ये नए भारत के नए गवनेंस मॉडल का प्रयोग है और इसके सूखद परणाम भी देश को मिल रहे है आज हर किसी को ये एहसास हुआ है कि शॉर्ट कर्स ठीक नहीं है और हमारी यहां तो रेल्वे स्टेशन पर लिखा जाता है शॉर्ट कर्ट विल यू कट यू शॉर्ट गलत तोर तरीके अपनाना सही नहीं है वो दोर अब पीछे चला गया है अब देश में माहोल इस और आगे बढ़ रहा है कि कर्तव य भाव को सर्वो पर ही रखते हुए सारे काम होने चाहिए सवाल ये है कि ये बढ़लाव आखिर कैसे आ रहा है क्या ये सिर्फ सक्ति से आया है क्या ये सिर्फ सजा देने से आया है जी नहीं बिलकुल नहीं इसके अगर मोटे मोटे तौर पर मैं कहूं तो चार बड़े कारण है पहला पॉलिसी ड्रिवन गवनन्स जब पॉलिसी स्पस्ट होती है तो ग्रे एरियाज मिनिमम हो जाते है और इस कारण व्यापार में बिजनेस में और सरकार के और नेड़ेंव में भी डिस्क्रिशन की गुंजाईस कम हो जाती है दूसरा सामान्य जन की इमाददारी पर विश्वास तीसरा सरकारी सिस्टिम में हुमन इंटरफेस को सिमित करके टेकनोलोजी का बड़े स्तर पर उपलोग आज सरकारी खरीद हो सरकारी टेंडर हो या सरकारी सेवाओं की डिलिवरी सब जगह टेक इंटरफेस सर्विस दे रहे हैं और चौथा हमारी जो सरकारी मशिंडरी है जो बिरोकसी है उसमें एफिशंसी इंटिग्रीटी और सेंसिटिविटी के गुनों को रिवर्ड किया जा रहा है पुरस्कृत किया जा रहा है साथियों एक दौर था जब हमारे हाँ रिफॉर्म्स की बहुत बाते होती थी कभी मजबूरी में कुछ फैसले दिये जाते थे कभी दबाव में कुछ फैसले हो जाते थे तो उन्हें रिफॉर्म कह दिया जाता था इस कारण इच्छित परणाम नहीं मिलते थे अब यह सोच और एप्रोच दोनों बदल गई है हमारे लिए रिफॉर्म का मतलब है रिफॉर्म नीती आधारित हो तुकड़ों में नहीं हो होलिस्टिक हो और एक रिफॉर्म दूसरे रिफॉर्म का आधार बने नए रिफॉर्म का मार्ग बनाए और ऐसा भी नहीं है कि एक बार रिफॉर्म करके रुप गए ये निरंतर सतर चलने वाली प्रक्रिया है बीते कुछ वर्षों में देश में डेड़ हजार से जादा कानूनों को समाप्त किया गया है इज अब डूइंग बिजनेस की रैंक मिंग में भारत आज से कुछ साल पहले 134 वे नंबर पर था आज भारत की रैंकिंग 63 है रैंकिंग में इतने बड़े बड़लाव के पीछे अनेकों रिफोंस है अनेकों नियमों कानूनों में बड़े परिवर्तन है रिफोंस के पती भारत की इसी प्रतिवध्यता को देख कर विदेशी निवेशकों का विश्वाद भी भारत पर लगातार बढ़ रहा है कोरोना के इस संकट के समय भी भारत में रिकॉर्ड एफडियाई का आना इसी का उदान है साथियों भारत के टैक्स सिस्टिम में फंडामेंटल और स्ट्रक्ट्रल रिफॉर्म्स की जरुवत इसलिए थी क्योंकि हमारा आज का ये सिस्टम गुलामी के कालखन में बना और फिर दीरे दीरे इवॉल्फ हुआ आजादी के बाद इसमें यहां वहां थोड़े बहुत परिवर्टत किये गए लेकिन लार्जली सिस्टम का करेक्टर उसकी चाल चलन वही रहा परिणाम यह हुआ कि जो टैक्सपेयर राष्ट निर्मान का एक मजबुत पीलर है जो देश को गरीबी से बहार निकालने के लिए योगदान दे रहा है उसको कटगरे में खड़ा किया जाने लगा इंकम टैक्स का नोटिस फर्मान की तरह बन गया देश के साथ चल करने वाले कुछ मुठी भर लोगों की पहचान के लिए बहुत से लोगों को अनावाशक परेशानी से गुजरना पड़ा कहां तो टैक्स देने वालों की संख्या में गर्व के साथ विस्तार होना चाहिए था और कहां गड़ जोड की साड़ गांड की ववत्ता बन गई इस विसंगती के बीच ब्लैक और वाइट का उद्योग भी फलता भूलता गया इस व्यवस्ता ने इमान दारी से व्यापार कारोबार करने वालों को रोजगार देने वालों को और देश की युवाश शक्ति की आकांग्षाओं को प्रोत्साहित करने के बजाए कुचलने का काम किया साथियों जहां कॉंप्लेक्सिटी होती है वहां कम्प्लाइंस भी मुश्किल होता है कम से कम कानून हो जो कानून हो वो बहुत पर्ष्ट हो तो टैक्सप्यर भी खुश रहता है और देश खुशाल होता है बीते कुछ समय से यही काम करने की दिशा में एक के बाद एक कदम उठाए जा रहे है अब जैसे दरजनों टैक्सिस की जगे जी एस्टी आ गया रीटर्ण से लेकर रीफन की ववस्ता को पूरी तरह से ऑनलाइन किया गया जो नया स्लैब सिस्टिम आया है उसमें बेवजय के कागजों और दस्तावेजों को जुटाने के मजबूरी से मुक्ति मिल गई है यही नहीं पहले दस लाख रुपिये से उपर के विबादों को लेकर सरकार हाई कौर्ट और सुप्रिम कौर्ट पहुँच जाती थी अब हाई कौर्ट में एक करोड रुपिये तक के और सुप्रिम कौर्ट में दो करोड रुपिये तक के केस की सिमात ताईगी गई है विबाद से विश्वाद जैसी योजना से कोशिच यह है कि ज़्यादा तर मामले कोट से बाहर ही सुलज जाए इसी का नतीज़ा है कि बहुत कम समय में ही करीब तीन लाख मामलों को सुल्जाया जा चुका है साथियों प्रक्रियाओं की जटिलताओं के साथ साथ देश में टैक्स भी कम किया गया है पांच लाख रुपिये की आयप और अब टैक्स जीरो है बाकी इस लेब में भी टैक्स कम हुआ है कॉर्पोरेट टैक्स के मामले में हम दुनिया में सबसे कम टैक्स वा लेने वाले देशों में से एक है साथियों कोशिश यह है कि हमारी टैक्स प्रणाली सीमलेस हो पेइनलेस हो फेसलेस हो सीमलेस यानि टैक्स अड्मिस्ट्रेशन हार टैक्स प्रणाली को उल्जाने के बजाए समस्या को सुल्जाने के लिए काम करें पेइनलेस यानि टैक्नलोजी से लेकर रूर्स तक सब कुछ सिम्पल हो फेसलेस यानि टैक्स प्रणाली कोन है और टैक्स अफिसर कोन है इससे मतलब ही नहीं होना चाहिए आज से लागू होने वाले ये रिफॉर्म्स इसी सोच को आगे बढ़ाने वाले हैं साथियों अभी तक तो होता यह है कि जिस सहर में हम रहते हैं उसी सहर का टैक्स डिपार्टमेंट हमारी टैक्स से जुड़ी सभी बातों को हैंडल करता है स्कूरूटीनी हो, नौटीज हो, सर्वे हो या फिर जबती हो इसमें उसी शहर के इंकम टैक्स डिपार्टमेंट की आएकर अधिकारी की मुख्य भूमिका रहती है अब ये भूमिका एक प्रकार से खत्म हो गई है अब इसको टैक्नोलोजी की मदद से बदल दिया गया है अब स्क्रूटीनी के मामलों को देश के किसी भी खेत्रे में, किसी भी अधिकारी के पास रेंडम तरीके से आवन्टित किया जाएगा अब जैसे मुंबई के किसी टैक्स प्रेयर का रिटन से जुड़ा कोई मामला सामने आता है तब इसकी छानबिन का जिंबा मुंबई के अधिकारी के पास नहीं जाएगा बलकि संभव है कि वो चिन्ना ही चला जाए, गोहार्डी चला जाए, राइपूर चला जाए, एंदवाय चला जाए वो फेस्टलेस टीम के पास जा सकता है और वहां से भी जो आदेश निकलेगा उसका रिव्यो किसी दूसरे शहर कहीं जाएपूर हो जाएगा, बैंगलूर हो जाएगा, चिन्नी हो जाएगा, कोची हो जाएगा वहां की टीम करेगी अब फेस्टलेस टीम कौन सी होगी इसमें कौन होगा ये भी कॉंप्यूटर रेंडमली तै करेगा और ये प्रक्रिया भी बार बार उसमें बड़लाव होता रहेगा साथियों इस सिस्टिम से करदाता और इंकम टैक दप्तर को जान पहचान बनाने का प्रभाव और दबाव का मोका अब जीरो हो गया सब अपने अपने दाहित्व के हिसाब से काम करेंगे डिपार्टमेंट को इस से लाब ये होगा कि अनावश्यक मुकदमे बाजी बचेंगे उससे दूसरा ट्रांस्पर पोस्टिंग में लगने वाली गेर जरूरी उर्चायच से भी अब राहत मिलेगी इसी तरह टैक्स से जुड़े मामलों की जाज के साथ साथ अपील भी अब फेशलेश होगी साथियों इस एक महत्वपूर्ण डिफॉर्म के साथ साथ आज भारत एक बहुत महत्वपूर्ण कदम उठा रहा है और वो है टैक्स पेर चार्टर ये टैक्स पेर चार्टर भी देश की विकाश यात्रा में बहुत बड़ा कदम है और टैक्स पेर के लिए अधिकार और कर्तव्य दोनों को सम्तुलित करने का और सरकार की जिम्मेवारी पक्की करने का ये बहुत एहम कदम है टैक्स पेर को इस तरका सम्मान और सुरक्षा देने वाले दुनिया में बहुत कम देश है गिने चुने देश है लेकिन अब भारत भी इस महत्मपूर कदम की और अपने आपको ले जाकर के उसमें शामिल हो गया है अब टैक्स पेर को उचीत विनम्र और तरक संगत वहवार का बरोसा दिया गया है यानि आएकर विभा को अब टैक्स पेर की डिगिनिटी का संवेदन सिल्ता के साथ ध्यान रखना होगा अब टैक्स पेर की बात पर विश्वास करना होगा डिपार्टमेंट उसको बिना किसी आधार के ही शक्त की नजर से नहीं देख सकता अगर किसी प्रकार का संदे है भी तो टैक्स पेर को अब अपील और समिक्षा का कभी अधिकार दिया गया है साथियों अधिकार हमेशा दाइत्वों के साथ आता है कर्तवियों के साथ आते हैं इस चार्टर में भी टैक्स पेर से कुछ अपिक्षाय की गई है टैक्स पेर के लिए टैक्स देना या सरकार के लिए टैक्स लेना ये कोई हक का अधिकार का विशे नहीं है बलकि ये दोनों का दाइत्व हैं जिम्मेवारी हैं कर्तव्य हैं रिस्पॉंसिमिलिटी हैं टैक्स पेर को टैक्स इसलिए देना है क्योंकि उसी से सिस्टम चलता है देश की एक बड़ी आबादी के प्रती देश अपना फर्ज निभा सकता है और उजवल भविश्की और कदम भी रख सकता है इसी टैक्स से खुद टैक्स पेर को भी तरक्की के लिए प्रगति के लिए बहतर सुविधाय और इंफास्ट्रक्चर मिल पाता है वहीं सरकार का ये दाइत्व है कि टैक्स पेर की पाई पाई का सदुप्योग करे ऐसे मैं आज जब करदाताओं को सुविधा और सुरक्षा ये दोनों मिल रही हैं तो देश भी हर टैक्स पेर से अपने दाइत्वों के प्रती जादा जागरुक रहने की अपिक्षा करता है साथियों देश स्वासियों पर भरोसा इस सोच का प्रभाव कैसे जमीनी पर नजर आता है ये समझना भी बहुत जरूरी है वर्ष 2012-13 में जितने टैक्स रिटन होते थे उसमें से 0.94 परसेंट की स्कूरूटिनी होती थी वर्ष 2018-19 में ये आंकड़ा घटकर 0.26 परसेंट पर आ गया है यानि केस की स्कूरूटिनी करीब करीब एक चोथा ही हो गई है चार गुना कम हुई है स्कूरूटिनी का चार गुना कम होना अपने आप में बता रहा है कि बदलाव कितना व्यापक है साथियों बीते छोए वर्सों में भारत ने Tax Administration में गवर्नांस का एक नया मोडल विक्सित होते देखा है We have decreased complexity, decreased taxes, decreased litigation, increased transparency, increased tax compliance, increased trust on the taxpayer साथियों इन सारे प्रयासों के बीश बीते छे साथ साल में Income Tax Return भरने वालों की संख्या में करीब डाई करोड की वृद्धी हुई है यह वृद्धी तो बहुत बड़ी है लेकिन इस बात का हम इंकार नहीं कर सकते हैं कि इसके बावजुद भी 130 करोड के देश में यह बहुत कम है बहुत कम है इतने बड़े देश में सिर्फ एक सो तीस करोड में से डेड करोड साती ही Income Tax जमा करते हैं एक सो तीस करोड में डेड करोड मैं आज देश हवास्यों से भी आगरा करूँगा जो सक्षम हैं उनको भी आगरा करूँगा बिन बिन करके वयपार उद्योग के संगठन चलाते हैं उनको भी आगरा करूँगा इस पर हम सब को चिंतन करने की जरूत हैं देश को आत्म चिंतन करना होगा और यह हमारा आत्म चिंतन ही आत्म निर्भर भारत के लिए आवशक है अनिवार्य है और ये जिम्मेदारी सिर्फ tax department की नहीं है ये जिम्मेवारी हर हिंदुस्तानी की हर हर भारतिय की है जो tax देने में सक्षम है लेकिन अभी वो tax नेट में नहीं है वो स्वाप प्ररणा सही अपने आत्मा को पूछे आगे आए और अभी दो दिन के बाद 15 अगस्त है आज आज दिन के लिए मरन मिटने वालों को जरा याद कीजिए आपको लगेगा हाँ मुझे भी कुछ न कुछ देना चाहिए आईए विश्वास के अधिकारों के दाईत्वों के इस महत्वपुन भावना का सम्मान करते हुए इस प्लेटफॉर्म का सम्मान करते हुए नए भारत आत्मंदिर भर भारत के संकल को सित्र करें एक बार फिर देश के वर्तवान और भावी इमानदार टैक्सपेर को बहुत बहुत बढ़ाई देता हुँ शुपकामनाय देता हुँ और ये पहल ये बहुत बढ़ा फैसला दिया गया है इंकम ट्रेक्स के अधिकारियों को भी जितनी बढ़ाई दे उतनी कम है हर टैक्सपेर ने इंकम ट्रेक्स अधिकारियों को भी बढ़ाई देनी चाहिए क्योंकि एक प्रकार से उन्होंने अपने आप पर मंधन डाले हैं अपने खुद की थाकत को अपने अपने अधिकारों को उन्होंने खुद ने काटा है अगर इनकम ट्रेक्ट डिपार्टमेंट के अधिकारी इस प्रकार से आगे आते हैं तो किसको गर्व नहीं होगा हर देश स्वाइक को गर्व होना चाहिए और पहले के जमाने में साइट टैक्स के कारण कुछ समय से होगी लोगों ने टैक्स देने के रास्ते पर जाना पसंद नहीं किया होगा अब जो रास्ता बना है वो टैक्स देने की तरब जाने का प्रिमान के लिए इस ववस्ता का लापी उठाएं और इस ववस्ता को जूड़ने के लिए आगे भी आए मैं फिर एक बार आप सब का बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूं अनेक-अनेक शुब कामनाई देता हूं निर्मना जी और उनकी पूरी टीम को भी मैं बहुत धन् करता हूं कि एक के बाद एक देश के उज्वल भविश के लिए लंबे अर्षे तक प्रभाव पैदे करने वाले अनेक सकारात्मक निर्णयों का नेतृत्व कर रहे हैं मैं फिर एक बार सबको बधाई देता हूं सबका धन्यवाद करता हूं